नमस्कार फिर से एक दुखत खबर एक सड़क हासा लगातार केई बार हमने खबरे भी लाई है आखिर उस एरिया में बात करें कि डोडा किश्टवार बदर आकी तो लगातार जो अक्सिडेंट के केस असरक दुरगर्टना के केस सामने आते हैं फिर से एक दुखत हासा हुआ बताना चाहेंगे एक महिला जिसकी आला सड़न मृत्ती होगी और उनके हस्बन जो पती तियास हो है वो गंबी रुप से घायल हुए यह बताना चाहेंगे जट्टी के असर इलाके के डोडा के जट्टी जो असर इलाका वहां की है यह खबर है पूरी और पूरी खबर क्या वो भी बताना चाहेंगे कि एक गाड़ी जिसका नाम है जिसका नमबर है एक्सप्रेस हो और जिस्टेशन नमबर है जेके सीयान फाइफ एट नाइन टू जो की बलेसा गंदो से जम्मू की तरफ आ रही थी और डंसल एरिया जो डोडा का पड़ता है वहां पर गाड़ी न जिनका नाम है शुकुंतला देवी वाइफ आ मंगत राम रेजिडेंट आफ गंदो बलेसा डोडा और उनके हस्बंड जिनका नाम बताना चाहेंगे आपको जो की गंबीर रूप से वो भी घायल हुए मंगत राफ सन्नाफ धरम दमुदर सिंग रेजिडेंट आफ चिली ब लेसा डोडा और साथी साथ यह बताना चाहेंगे आपको लगातर इस तरह के हासाथ उस एरियास में आए दिन देखने को मलते हैं और सबसे बड़ी बाद जब यहासा हुआ अलखेर और पूलीस ने वहां पर पहुंचे और वहां पर जो गायल हुए उन्हें जो हस्पिटल जो की होस्पिटल पहुंचाया गया फिलाल यह बताना चाहेंगे आपको लगातर इस तरह के हासे उन रोड पर देखने को मिल रहे हैं और आखिर इस तरह की हासा की कारण क्या है कि आए दिन बड़े-बड़े हासे होते कई सारे लोग मारे जाते कई लोग गंबी रूप से जखमी होते हैं और फिलाल उन्हें गौर्मन मेडिकल होस्पिटल है वहां का डोडा का वहां उन्हें शिफ्ट किया गया है और सबसे बड़ी बात कि आए दिन इस तरह के हासाथ का होना कईना की चिंता का वीशे है आखिर कहां कमिया है कहां खराबी है जिसके चलते उस रो पामीन शेयत्र के एरिया के जो उपर गाउं है दूर दरा वहां की बताया थे कि किस कदर महां के हालात है खराब पे बास से बत्तर है और बैक टो विलेच के नाम पर लोगों का आइवाश किया गया बैक टो विलेच program जो 1982 34 हніर कर वहां की लोगों को तो उनका ही नहीं पत उस कारण को खंगालना होगा चैनल क्या ते सड़के हैं वहां की या उसकी वज़े है जो गाडियां चलती है आप पर क्या मार्ट कराद आधिन वा味 कोई खराबी और भर ज३़ आधिक का रोगना श्रक ही तार है स्टह उरह थे खबर खूर best लें एक खमज़े हैं और यह हुआ है डोड़ा के असर जठी इलाके का और जो काड़ी एक्सप्रेस्टर नंबर है कार नंबर जेके 02CN5892 हम यही प्राधना करते हैं कि जिन महिला की जान गई है भगवान उनकी आत्मा को शांती दे उनके परिवार को इस गम से उभरने की शक्ति दे और साथ ही साथ यह कहेंगे जो व्यक्ति इस गंभी रूप से घायल हुआ है उन्हें जल से जल स्वस्त हो जाए पर सवाल फिर से हमारा रहेगा आखिर कब रोका जाएगा इन हासात को आए दिन इस तरह की खबरे हमें देखनी छोड़ रहे हैं से मारस अगले अपडेट के लिए जाहिन जबर